इस समय की बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है कि दिल्ली आएँगी सीएम ममता बनर्जी, यानी इंडिया ब्लॉक के मुख्यमंत्री नहीं आएँगे, लेकिन ममता बनर्जी 26 जुलाई को दिल्ली आएँगी और वो नीति आयोग की बैठक में बकायदा 27 जुलाई को हिस्सा लेंगी। यानी विरोधाभास है इंडिया ब्लॉक के अंदर और समाजवादी पार्टी के सांसदों ने भी इंडिया ब्लॉक की मीटिंग में हिस्सा नहीं लिया है, जो हाई लेवल सोर्सेज कह रहे हैं। पप्पू यादव, इंडिया ब्लॉक में भी एकजुटता तो है नहीं, सब अपनी डफली और अपना राग है।
देखिए, आपको इंडिया ब्लॉक की चिंता नहीं करने की जरूरत है, चिंता करने की जरूरत है बिहार की देर।
नहीं, मैं नहीं कर रहा, मैं तो खबर बता रहा हूँ, चिंता आपको होनी चाहिए।
मैं मैं चिंता नहीं, मुझे तो चिंता है ही नहीं। मेरी चिंता है कि सीमांचल कोसी जो सवा दो करोड़ लोग पलायन करते हैं उसकी हमें चिंता है।
जी।
चालीस हजार करोड़ रुपया पढ़ने के लिए हमारे बिहार के बच्चे बाहर देते हैं उसकी। हमारी चिंता है कि कोसी के तिरपनवा फाटक साढ़े चार लाख, तीन लाख, पौने चार लाख के लगभग पानी खुल जाता है और मिथिला कोसी सीमांचल तीन हिस्सा जलमग्न हो जाता है। हमारी चिंता है कि लगभग फैक्ट्रियाँ बिहार की बंद हो गई, एक भी फैक्ट्री नहीं चले। मोदी जी जहाँ गए मोतिहारी में तीन बार उन्होंने कहा चाय पिएँगे इसी चीनी की, वो फैक्ट्री में चार मर्डर भी हो गए और वो फैक्ट्री माफियाओं ने बेच दिया, वो फैक्ट्री नहीं रही।
सर, बजट का मर्डर से क्या लेना देना सर?
बनमनखी में भी फैक्ट्री नहीं रही। नहीं, मैं वही तो कह रहा हूँ कि वो फैक्ट्री बंद हो गई। आपने विशेष पैकेज हमारे मुख्यमंत्री जी और बिहार की जनता आपसे विशेष राज मांगी नहीं दी। आपसे विशेष पैकेज हमने मांगा फूड प्रोसेसिंग पर, हमने आपसे मांगा मक्का पर, मखान पे, हमने आपसे मांगा आईएम पे, हमने आपसे मांगा आईआईटी पे, हमने आपसे मांगा हाई डैम पे, जिससे हम बाढ़ से मुक्ति मिलेगी। आप कह रहे हैं कि मैं बात करूँगा नेपाल से, दस साल में तो आपने कुछ दिया नहीं।
ठीक है,
दस साल में आपने दो करोड़ नौकरी की बात की, आप वो गायब कर दिए। दस साल में आपने पंद्रह लाख रुपए की बात की, आपने वो नहीं दिया। दस साल में आपने गंगा, कोसी, कमला, महानंदा, गंडक, अठारह नदियों की गाद निकालने की बात की, आपने वो नहीं दिया।
आज कोसी को एड्रेस किया गया।
ठीक है पप्पू जी,
दस साल के अंदर डालमिया नगर से लेकर के आपने बिहार की सारी फैक्ट्रियों पर कम से कम मिनिमम आपने डेढ़ लाख करोड़ रुपया पैकेज देने की बात की। आप तो छब्बीस हजार करोड़ रुपया बक्सर पर एक पुल, चौबीस हजार करोड़ रुपया जो लगातार आज मनमोहन सिंह अटल जी के समय से जो कॉरिडोर की बात हो रही है उसके फिर वही बात, और जो बांका से फैक्ट्री पीरपैती लाके हमने आपने कर दी चार हजार करोड़ जो बिजली उत्पादन करेंगे, फिर वही बात।
ओके मनोज, मनोज तिवारी, मनोज तिवारी जी जी जी, एक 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 करके, एक एक करके, एक एक करके जवाब मनोज तिवारी जी जी मनो, ओके ओके
आपने कोई नई बात ना तो जो हमको तो कुछ मिला ही नहीं। आप, आप हमको जरा बता दीजिए
देखिए
ठीक है। मनोज तिवारी
कि बिहार में आपसे
अमीश भाई,
काफी देर से ट्राई कर रहे हैं बोलने का।
कौन सा पैसा दे दी भाई?
पप्पू जी, अब आपने तीन मिनट अपनी बात को रखा, मेरा निवेदन मानिए, जवाब मनोज तिवारी देना चाहते हैं।
बिहार के साथ आप, आप।
अमीश जी,
पप्पू, पप्पू यादव जी तो मर्डर की भी बात बीच में लेके आ रहे हैं मनोज तिवारी, लेकिन मर्डर तो स्टेट इशू है, उसका बजट से कोई लेना देना नहीं।
हम मैं पूरे बिहार के लोगों को बताना चाहता हूँ।
जी बिल्कुल ठीक है, वो बातें आज के लिए जरूरी नहीं है।
कत्लो गारत का क्या मतलब बजट से?
बहरहाल वो माननीय सांसद जी उन्होंने जो भी कहा, आज मैं सूचना देना चाहता हूं कि कोसी के लिए बजट में बड़ा प्रावधान किया गया है, जिस कारण से बिहार में बाढ़ होता है उसको इस
जी।
फिर वही बात।
बजट में बड़ा प्रावधान हुआ है। और इसको इसके साथ साथ विष्णुपाद जो हिंदू समाज का एक बहुत बड़ा सेंटर है गया में, उसके लिए बहुत बड़ा बजट में प्रावधान हुआ है। और साथ ही महाबोधि जो बौद्ध देश दुनिया के हैं सब आते हैं, और इन दोनों को काशी विश्वनाथ जी के
मनोज बाबू, महाबोधि आज से नहीं है,
पप्पू जी कुछ कह रहे हैं।
मॉडल जैसा कॉरिडोर में, आप सुन लीजिए, मैंने आपको कुछ कहा नहीं, आप जब बोल रहे थे मैं सुन रहा था पप्पू जी, आप झूठ बोले या जो भी कहे मैं सुन रहा था।
आज से इस पर काम नहीं हो रहा है। आज से, आज मनोज बाबू इस पर आज से काम, मनोज बाबू ठीक चलिए
आप अभी विष्णुपाद और महाबोधि को बड़ा कॉरिडोर बनाया जाएगा काशी के मॉडल पर।
चलिए भैया, भैया आज से नहीं है विष्णुपाद, आज से महाबोधि की बात नहीं हो रही
और एक बात और समझिए, फिशरी
अरे काशी
है,
आहा
विश्वनाथ भी, काशी विश्वनाथ भी तो
वैशाली की रोड आज से
किस
कई वर्षों से था,
नहीं बन रही है।
स्थिति में है?
उसका उस, उस उसका भी तो उद्धा, उस, उसका वहां पर भी तो वहां भी तो धाम बना ना,
नहीं ठीक, हम कहां कह रहे हैं कि उसको
कभी आज तक,
महाकाल
मोदी जी ने बनाया,
आज तक
धाम भी कई कई वर्षों से था, लेकिन वो
हम ये कह
इसीलिए,
उसको
रहे हैं कि
इसीलिए
बड़ा बनाया गया।
उसको आप विष्णुपाद जाते हैं।
आप इसीलिए, इसीलिए, इसीलिए तो अयोध्या के गरीब मर रहे हैं, इसीलिए तो काशी के युवा और वहां के व्यापारी मर गए।
भैया पप्पू जी मेरी बात पूरी होने दीजिए, मैं आपके, मैं आप देखो आप क्या करने लगे, आप आप हमारा टाइम खा रहे हैं, हम आपको थोड़ी बीच में टोक रहे थे।
ओके ओके, जवाब जवाब मनोज तिवारी
आप अच्छे सांसद हैं, आप थोड़ा सा मुझे बोलने दीजिए। मैं बोल रहा हूं विष्णुपाद महाबोधि मंदिर, इन दोनों को अंतर्राष्ट्रीय कॉरिडोर बनाने के लिए काशी विश्वनाथ के मॉडल पे बजट में प्रावधान हुआ। और फिशरीज से, मछली पालन से जुड़े हुए लोगों के लिए आज बहुत बड़ा बजट में प्रावधान हुआ है।
प्रावधान क्या होता है? प्रावधान
और दूसरी एक महत्वपूर्ण बात मैं कहना चाहता हूं अमीश भाई, मुंबई देश में आर्थिक राजधानी, आर्थिक राजधानी बहुत अच्छा है, पूरा देश मुंबई भागता है। मोदी जी पहली बार हर राज्य की राजधानी को उस राज्य का आर्थिक राजधानी बनाना चाहते हैं।
जी। जी मऊ मऊ महुआ जी, अगर कोई झारखंड के लिए मांगेगा, कोई मुंबई के लिए, कोई महाराष्ट्र मुंबई के लिए मांगेगा, कोई बोलेगा बिहार के लिए होना चाहिए, कोई बोलेगा जम्मू कश्मीर के होना चाहिए, ये तो सब कुछ भारत के लिए है।
हर राज्य की राजधानी।
और आप बोलेंगे झारखंड के लिए होना चाहिए, ठीक है, सबको अपनी स्टेट्स का ध्यान रखना चाहिए, लेकिन प्रधानमंत्री को तो पूरे देश का ध्यान रखना पड़ेगा।
जी भारत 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 के लिए मैं झारखंड के लिए इसलिए बोल रही हूँ, मैं झारखंड के लिए, हाँ बिल्कुल, लेकिन झारखंड के लिए इसलिए कह रही हूँ कि झारखंड में जो खनिज पदार्थ तरह तरह के मिलते हैं, कोयला, लोहा, बॉक्साइट से लेके तमाम खनिज पदार्थ पूरे देश की तरक्की के लिए उसका इस्तेमाल होता है। और वो राज्य आपको पता होगा कि सबसे निचले पायदान में से एक है।
वो छत्तीसगढ़ के लिए इससे भी होता है।
आप, आप, आपको निश्चित रूप से वहां की आदिवासी महिलाओं के लिए अलग से कुछ प्रावधान करना चाहिए था बजट में, ताकि वो स्वावलंबी बन सके, क्योंकि सबसे अमीर जो राज्य होना चाहिए जिसको, वो सबसे गरीब क्यों है?
महुआ जी किया गया है,
आपको इसके लिए सोचना नहीं, ऐसा अलग से कोई स्पेशल पैकेज नहीं है।
महुआ जी किया गया है।
देखिए मैं आपको बताऊं, महिलाओं के लिए किया गया है, लेकिन अलग से जो आदिवासी महिलाएं जो दुर्गम इलाकों में रहती हैं, जो ट्रैफिकिंग की शिकार होती है, जो विस्थापन की शिकार होती है, उनके लिए अलग से कौन सा बजट है आप मुझे बताइए। नाम ही नहीं लिया गया आदिवासी महिलाओं का, नाम ही नहीं लिया गया झारखंड का।
जी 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 जी।
हमें तो हैरानी होती है कि ना तो रेल का
दस सेकंड दस सेकंड, मनोज मनोज तिवारी, दस सेकंड जवाब।
जनजातीय
उच्चारण किया गया ना।
मनोज तिवारी, महुआ
जी
जनजातीय समाज का विशेष प्रावधान हुआ है।
मांझी जी की बात का जवाब। दस सेकंड।
महुआ जी महुआ जी आज बजट में जनजातीय समाज के लिए प्रधानमंत्री जनजातीय योजना में बहुत बड़ा प्रावधान हुआ है और मेरी प्रार्थना होगी देश के प्रत्येक जो जनजातीय क्षेत्र के नेता हैं वो उसको स्टडी करें, लोगों को बताएं, उसका लाभ दिलाएं।
जी जी हाँ, जनजातीय ग्राम उन्नयन, सुनिए, ग्राम उन्नयन।
बहुत बड़ा प्रावधान हुआ है आज।
जी। अब मेरे साथ कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी जुड़ रहे हैं, इसमें सीधा उनका रुख कर सकता हूं। मनीष तिवारी, इस समय मेरे साथ मनीष तिवारी जुड़ रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के सांसद, तीन बारी के सांसद हैं और पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं। मनीष तिवारी जी, आपका अभिनंदन है। मेरा सवाल पहला आपसे यही है कि नेता विपक्ष राहुल गांधी को ये।